यदि गुरु के दया होते तो मम उद्धार हो जाता। यदि गुरु के दया होते तो मम उद्धार हो जाता। जगत के मोह ममताओं से छुट कर पार हो जाता। यदि मोह ममताओं से छुट कर पार हो जाता। यदि गुरु के दया होते तो मम उद्धार हो जाता। अनादि से मैं भटका हूँ, रट चक्रों में लटका हूँ। ये आवागमन के झगड़े से मैं उपकार हो जाता। ये आवागमन के झगड़े से कि मम उपकार हो जाता। यदि गुरु के दया होते तो मम उद्धार हो जाता। जगत के मोह ममताओं से छुट कर पार हो जाता। अनेकों जन्म की कलियां जो सूखे है निजातम के। अनेकों जन्म की कलियां जो सूखे है निजातम के। वार उपदेश से गुरु के चमन गुलजार हो जाता। वार उपदेश से गुरु के चमन गुलजार हो जाता। यदि गुरु के दया होते तो मम उद्धार हो जाता। जगत के मोह ममताओं से छुट कर पार हो जाता। विषय के पंख में धस कर जगत के मोह में फंस कर। विषय के पंख में धस कर जगत के मोह में फंस कर। मैं निज पद भूल बैठा हो मनुज तन सार हो जाता। मैं निज पद भूल बैठा हो, मनुज तन सार हो जाता। यदि गुरु के दया होते तो मम उद्धार हो जाता। ये भवनिधि का झकोरा है, दिन Abhilash तेरा है। ये भवनिधि का झकोरा है, दिन Abhilash तेरा है। करो गुरुवर दया दृष्टि तो बेड़ा पार हो जाता। करो गुरुवर दया दृष्टि तो बेड़ा पार हो जाता। यदि गुरु के दया होते तो मम उद्धार हो जाता। यदि गुरु के दया होते तो मम उद्धार हो जाता। बोले सदगुरुदेव की जय सर।
बोलिए सदगुरु देव की जय। पूजनीय संत समाज, सम्माननीय गणमान्य सज्जनों, भक्तिमयी ममता मूर्ति माताओं बहनों एवं प्यारे बच्चों, हम सब लोग यहाँ एकत्रित हुए हैं तो कुछ जीवन की बात हो जाए। ज़्यादातर चीज़ों की बातें हुआ करती है। घर परिवार में जहाँ भी चार लोग इकट्ठे हुए तो चीज़ों की बातें होती है। घर कैसा है, कपड़े कैसे हैं, बाल बच्चे कैसे हैं, खेती दुकान व्यापार कैसा है, गहने कपड़े गहने उनके कैसे हैं, तमाम यही सब बातें होती है। जीवन की बातें होना चाहिए। जो जहाँ रह रहे हों, चाहे ये देवियाँ हों और चाहे ये भाई लोग हों, जीवन हमारा कैसा हो और हम सही अर्थों में सुखी कैसे बने, ये चर्चाएं किया करना चाहिए। तो थोड़ी सी इसी विषय पर कुछ चर्चा करें। सब लोग अपने अपने जीवन पर विचार करें, कुछ दुख है कि नहीं।
विचार करने पर पता चलेगा कि दुख दुख सबको दुख की ही धारा चारों तरफ बह रही है। देखो दुखे है, कोई शौक से साल ओढ़े हैं क्या यहाँ? ठंडी का दुख है, अभी साल घट जाए तो सब ठिठुरने लगेंगे। थोड़ा सा धूप आ धूप आ गई है तो यहाँ धूप के लोभ बस जल्दी आ गए, चलो थोड़ा सा धूप का लाभ ले लिया जाए। सर्दी जुकाम हो जाती है, दुख है। रोग व्याधि आ जाते हैं, दुख है। किसी के बाल बच्चे नहीं हैं तो दुख है। क्या करें, हमारी ज़िंदगी बेकार है, हमारे कोई बाल बच्चे नहीं हैं। अब बाल बच्चे होकर रोगी हो गए तो भी दुख है। हमारी किस्मत ही खराब है, हमारे बाल बच्चे रोगी हैं, कहाँ तक इलाज करावें, पैसा नहीं है। अब हमारा बेटा इतने उम्र का हो गया, चल नहीं पाता, कुछ कर नहीं पाता, बहुत दुख है। माता पिता परेशान हैं उसको सेने में, पालने पोसने में। रोगी भी नहीं है, चलो तो कहीं दुष्ट निकल गया, उद्दंड उज्जड। आज ये खूब हो रहा है। रोग भी बढ़े हैं, रोग भी है, लेकिन उद्दंडता, मनमानीपन, अवज्ञाकारिता ये बहुत ज़्यादा है। ये घर घर की कहानी है। बच्चे थोड़ा सा बड़े हुए, अब बस शुरू उनका अहंकार, तो कहीं तंबाकू में, कहीं सिगरेट में, तो कहीं गुटखा शराब में फंस गए। और एक बार इधर जो फंसा तो फिर निकलना कठिन होता है। ये वन वे है, जा सकते हैं, आ नहीं सकते। जैसे जहाँ वन वे होता है सड़कों में, उधर जा सकते हैं एक तरफ, उसी तरफ से लौट नहीं सकते। ऐसे ये दुर्व्यसनों का जो मार्ग है वन वे है। जो एक बार इसमें घुसा, कोई बिरला होगा, सौ दो सौ में कोई एक व्यक्ति जो लौट सकता होगा। नहीं, एक बार यहाँ फंसा तो फिर गया, उसका सारा धन नष्ट हो जाएगा, तन भी नष्ट होगा, परिवार भी नष्ट होगा, सारी संस्कृति और सभ्यता नष्ट हो जाएगी। और ये बच्चों में आज खूब चल रहा है।
और ये हो गया तो धन की कमी है, चलो ठीक है, बच्चे भी अच्छे हैं और रोगी भी नहीं हैं, लेकिन अब धन की कमी है, कहीं दुकान नहीं चलती, कहीं व्यापार नहीं चल रहा है, तो कहीं खेती में असफलता आ जाती है, तो कहीं और किसी ढंग से घाटा लग जाता है, तो कहीं पड़ोसी बहुत खराब ऐसे व्यक्ति मिल गए जो रात दिन परेशान करते रहते हैं, कोई ज़मीन हड़प रहा है तो कोई चोरी कर रहा है और किसी ढंग से कुछ हमारी हानि पहुंचा रहा है। तो चारों तरफ जिधर देखो उधर दुख, जगत दुख सरिता धार बही। हमारे एक संत हुए हैं सदगुरु विशाल साहेब, उन्होंने एक भजन में लंबा पद गाया है। उन्होंने कहा, जगत दुख सरिता धार बही, संसार में दुखों की एक नदी बह रही है और उस नदी में सब लोग बहे जा रहे हैं। और सदगुरु Kabir कहते हैं, तन धारी सुखिया काहू न देखा, जो देखा सो दुखिया। जिसको देखा जाए वही दुखी है, कोई देहधारी सुखी नहीं है। जिससे हम एक दुखड़ा कहते हैं वो चार दुखड़ा सुनाकर रो पड़ता है। आप लोगों को भी कुछ दुख लग रहा है कि नहीं? दुख है, लेकिन लोग उसको ध्यान नहीं देते हैं। दुख को देखो, और जब दुख को देखेंगे तो दुख से बचने के लिए उपाय भी सोचोगे। जैसे सांप सामने आ रहा हो तो सांप को आप देखेंगे नहीं तो उसी के ऊपर चढ़ जाएंगे और काट खाएगा। और जब सांप को देखेंगे तो दूर से बचने का प्रयास करेंगे और बच जाएंगे। इसलिए दुखों से बचने के लिए उसको जानना जरूरी है, जीवन में दुख क्या है। और अपने अपने घरों का दुख देख लो, कोई की शादी नहीं हो रही है इसलिए दुखी है और ललचाए हुए हैं कि हमें कोई लड़की मिले, कोई लड़का मिले, और मिल भी गए, शादी हो गई तो दुखी हैं कि हमें ऐसा लड़का मिल गया है, ऐसा कमीना निकल गया, ऐसा शराबी कबाबी दुष्ट है, उज्जड मरकहा बैल है, और बोली में इसकी कोई जुबान लगाम ही नहीं है। और पुरुष लोग रो रहे हैं कि हमें कैसे मूर्ख आग बबूला मिल गई है कि ना व्यवस्था जानती है, ना घर का मैनेजमेंट जानती है, ना बात करना आता है, और ना घर की लोगों के साथ सुंदर व्यवहार करना आता है। सबका दुख है अपना अपना, बच्चों का अपना दुख है, जवानों का अपना दुख है। और इन बूढ़ों से पूछ लो इनका क्या दुख है।
इनका अपना दुख है कि क्या करें साहब, बहू बात नहीं मानती है, बेटा पास में नहीं बैठता है, और जो कमाता है तो कुछ हिसाब नहीं देता है, और दुकान में रहता है और उधर कमाता है, उधर क्या क्या खाने पीने लग गया है। सबका तो दुख है अपना। और जवानों से दुख पूछो तो क्या है, ये पिताजी हमारे पीछे लगे रहते हैं डंडा लिए, और ये बुढ़िया सासू माँ है जो, तो ये तो हरदम टोक टाकी में ही लगी रहती है, ये ना करो वो ना करो, ऐसा ना करो वैसा ना करो, मोबाइल ना चलाओ, और ऐसे ना सो, लेटो बैठो। सबकी अपनी बड़ी बड़ी समस्याएं हैं। इन सारी समस्याओं का एक ही दवा है, samajhdari की कमी। samajhdari बहुत बड़ी चीज़ है। बहुत पढ़ा लिखा व्यक्ति भी अगर समझदार नहीं है तो दुई कौड़ी का है, और अगर पढ़ा लिखा नहीं भी है किंतु गहरी samajhdari है, अच्छे संस्कार हैं, तो बहुत अच्छा आदमी होगा, बहुत सुखी होगा वो। और पढ़ाई लिखाई से कोई सुखी होता है? पढ़ लिख लिए हैं लेकिन ऐसी विलासिता, ऐसा फैशन, ऐसा नखरेबाजी है कि वो पढ़ाई लिखाई क्या करेगी। एक स्त्री थी, गई बाजार में और दुकानदार से कही कि भाई साहब ऐसी साड़ी दीजिए मुझे कि मेरा, मेरी पड़ोसन देखे तो जल भुन जाए। तो उसने कहा कि बहन जी अभी अभी मेरे पास साड़ी तो थी, लेकिन अभी अभी एक घंटे पहले आपकी पड़ोसन खरीद लेकर के चली गई। अब बताओ अब कौन जले भुनेगा? जब पड़ोसन पहनेगी वो तो खरीद ले गई है, अब वो पहनकर चलेगी तो फिर आपको जलना भुनना है। एक सज्जन थे, उन्होंने कहा कि महाराज जब मैं अपने पड़ोसी को देखता हूँ तो मेरा एक पसर खून घट जाता है, इतना ईर्ष्या द्वेष है, एक पसर खून घट जाता है, तो पड़ोसी तो रहेगा सदैव, और धीरे धीरे आपका सारा खून फिर सूख जाएगा। काहे को इतना घबरा रहे हैं, काहे को इतना किसी से ईर्ष्या द्वेष है? अरे किसी के बढ़ गई है दुकान, किसी का घर हो गया है बड़ा, और किसी के बच्चे ज़्यादा पढ़ लिख लिए हैं तो अच्छी बात है, खुश हो। ये ये थोड़ा थोड़ा चीज़ों को लेकर के हमारे सामने कोई बड़ा ना होने पावे, हमारे सामने किसी का बड़ा मकान ना होने पावे, किसी के बाल बच्चे ज़्यादा सुंदर ना होने पावे, ऐसा मन चाहता है। और ऐसा कभी पूरा होगा? सदा हमारे से बड़े लोग रहेंगे और सदा हमसे निम्न लोग, छोटे लोग भी रहेंगे।
इसलिए सदैव मन में samajhdari रखो, सबके साथ प्रेम, सबके साथ सुंदर बर्ताव, अपने चीज़ों में संतोष और सहनशीलता का भाव। घर में जहाँ रहें सहनशील बनने की ज़रूरत है, बिना सहे कोई बच नहीं सकता है। देखो आप लोग सह रहे हैं कि नहीं, चाहे जितना आप कपड़ा पहन लीजिए, लेकिन ठंडी सहना पड़ेगा, गर्मी सहना पड़ेगा, मक्खी मच्छर की सहना पड़ेगा और धूप सहना पड़ेगा, भूख प्यास सहना पड़ेगा। कहीं जा रहे हैं धूल गर्दा प्रदूषण सहना पड़ेगा। सब तरफ से तो सह ही रहे हैं, लेकिन जब आप सहने का मन में भाव बना लेंगे, नहीं हमको सहना है, कोई कुछ कह देगा तो भी सहेंगे, कुछ हानि हो जाएगी तो भी सहेंगे, कोई हमको दो बात सुना देगा तो भी सह लेंगे, अब हमसे ज़्यादा किसी को हो जाएगा। जब तैयारी से सहेंगे आप तब सहने का लाभ मिलेगा, मन में शांति आएगी। एक मजबूरी से सहा जाता है, एक तैयारी से सहा जाता है। तो मजबूरी से नहीं, तैयारी से सहिए कि हमें सहना है, हमें सास की सहना है, हमें देवरान की सहना है, हमें जेठान की सहना है, हमें बहू की भी सहना है, बेटा की भी सहना है, पड़ोसी की भी सहना है। और सहने में ही हमारी खूबी है। देखो कौन सहता है ज़्यादा, कमज़ोर लोग सहते हैं कि बहादुर लोग सहते हैं? कमज़ोर लोग तो थोड़े में वो जैसे गरम तवा पर पानी पड़े ना तो खलखलाने लगता है, वैसे थोड़े में को थोड़ी सी बात आ गई तो मार आग बबूला हो जाएंगे, लड़ने झगड़ने लगेंगे, गालियां देने लगे। वो कमज़ोर लोगों का स्वभाव होता है थोड़े में छनछना जाना। लेकिन जो मजबूत लोग होते हैं कोई बात नहीं। हाथी जाता है तो कौन हाथी भूंकता है कि कुत्ते भूंकते हैं? आ? कुत्ते भूंकते हैं और हाथी नज़र उठा के उधर देखता भी नहीं है कि ये कुत्ते क्यों भूंक रहे हैं। अब कुत्ता भूंकता है तो हाथी थोड़ा भी नहीं घबराता है। और जानते हैं कुत्ता क्यों भूंकता है? कुत्ता इसलिए भूंकता है, वो विरोध नहीं करता है, और हाथी उसका कुछ कर्जा नहीं लिए है। कुत्ता यही सोचता है कि तू बढ़ क्यों गया है मेरे से ज़्यादा, तू बड़ा क्यों हो गया है। ये बड़ा बड़ा और छोट बनने की बड़ी बात हो गई है। कुत्ता ईर्ष्या कर रहा है इसलिए भूंक रहा है। अब ईर्ष्या करने वाला कभी वो कुत्ता हाथी जैसा हो जाएगा? भूंक भूंक करके सदा से कुत्ते हाथी को भूंकते आए हैं, तो कभी हाथी जैसा आज तक हुए कोई?
अरे जहाँ है शांत रहें। एक मेढक था तो रास्ते में एक जगह हाथी को दे चलते हुए देखा तो अरे ये इतना मोटा ताज़ा, इतना फूला, मैं भी हाथी जैसा हो जाऊं। तो गया मशीन जहाँ हवा भरी जाती है उसकी दुकान पर, और प्रेशर वाले हवा वाले से कहा कि मुझ में भी हवा भरो, मैं भी हाथी जैसे हो जाऊं। तो उसने हवा भरना शुरू किया, तो थोड़ा भरा तो एकदम फूल गया, और भरा तो और फूल गया। कहा आओ भर, आओ भर, हाथी जैसा होना है। आओ भरा तो फक से फूट गया। <laughs> तो मेढक हाथी जैसा बनना चाहे तो बेकार उसकी चेष्टा है ना। इसलिए हम जो लोग जहाँ हैं जैसा हैं वैसे रहें और इसी में अपनी samajhdari को बढ़ावें। हमारे पास धन कम है इसलिए हम दुखी हैं, ऐसी बात नहीं है। कपड़े कम हैं, टीवी छोटी सी है, मोबाइल थोड़ा छोटा है और घर छोटा है इसलिए दुखी हैं। खाने के लिए इस समय मुरब्बा नहीं मिला है इसलिए दुखी हैं। ये कोई बात हुई? ये दुख का कारण नहीं है। अगर कोई ऐसा सोचता है तो बहुत साधारण बुद्धि है। दुख है हमारे पास नासमझी का। samajhdari अपनाना चाहिए। सहनशीलता हो, प्रेम हो, त्याग हो, धैर्य हो, विनम्रता हो, ऐसा स्वभाव, सुंदर स्वभाव अपनाने की ज़रूरत है। हमारी भारतीय परंपरा में कलह की भावनाएं ज़्यादा हो जाती है, असहनशीलता। बीस पुरुष लोग एक साथ बैठे होंगे तो आपस में रह लेंगे बिना, अरे कलह तो देखो जहाँ samajhdari नहीं वहीं कलह हो जाता है, लेकिन चार देवियाँ एक साथ रह रही हों और उनमें ना लड़ाई हो, बड़ा मुश्किल है, हो जाती है लड़ाई। लेकिन वहाँ देवियाँ भी अगर samajhdari से जीवन जीती हैं तो वहाँ भी लड़ाई नहीं होती है। कई घरों में देखा गया कि एक परिवार में देखे कि तीस चालीस, तीस पैंतीस लोग थे, छः सात देवरान जेठान थी, पुरुष लोग थे, बच्चे कई थे, बच्चियाँ थी, और ये सब का एक साथ भोजन बनता था और सब एक दूसरे के बच्चों को इतना प्यार से पालती संभालती, भोजन बनाती, घर की साफ सफाई, आए हुए अतिथियों का स्वागत, और किसी के नैहर से कोई आ जाए और सब वैसे ही प्रेम करें। अपरिचित लोगों को पता नहीं चलता था कि ये लोग कौन देवरान हैं, कौन जेठान हैं, और किसकी, किसके बच्चे कौन हैं, किसका बेटा बेटी कौन है, किसकी माँ कौन है, पता ही नहीं चलता था।
ऐसा भाव रखें, ये कितना बढ़िया है। इससे सबको बड़ा लाभ मिलता है, बड़ी उन्नति होती है परिवार में, बच्चों को अच्छे संस्कार मिलते हैं। और जहाँ पर एकाकी जीवन है, अकेले अकेले रहने की भावना है, हम थोड़ा सा बना लें, खा लें और सोवें, ऐसा परिवार बहुत जल्दी दुखी हो जाता है और उनको बहुत अनेक प्रकार की असुविधाएं होती हैं। कहीं जाना हुआ, अब कौन संभाले घर, बच्चों को कौन संभाले। इसलिए जितना बन सके घर में माता पिता के साथ, सास ससुर के साथ, देवरान जेठान के साथ एडजस्ट होना आना चाहिए। और ये एडजस्ट होकर के वही रह सकते हैं जो सहनशील होंगे, जो दूसरों को निभाने की क्षमता रखेंगे। और दूसरी चीज़ है, सुखी होने के लिए सब लोगों को किसी ज्ञान विचार, संत और सत्संग से जुड़ करके रहना चाहिए। जो लोग संतों से दूर होंगे उनके जीवन में अनेक दोष, दुर्गुण, भ्रांति तथा अंधविश्वास आना निश्चित है। संतों से दूर रह करके, अब संत के नाम पर यह नहीं कि कोई गंजेड़ी भंगेड़ी के चक्कर में पड़ जाएं और आपके यहाँ आ करके वो झाड़ फूंक करें और आपके रुपया पैसा लोटा थारी भी लेके चले जाएं, ऐसा नहीं। अच्छे संत होने चाहिए, विवेक वैराग्यवान हो, कम से कम उनके जीवन में कोई दोष दुर्गुण ना हो, वो पान बीड़ी गांजा भांग आदि ना खाते पीते हों, त्याग वैराग्यवान हो, मर्यादित हों। उनके पास जब बैठेंगे तो वे जीवन की बात बताएंगे। सबको भक्तिवान बनना चाहिए। भक्ति की कमी नहीं है माताओं में, लेकिन आप अपनी भावनाओं को जड़ पिंडियों के सामने उड़ेलते रहते हैं। जा कर के कहीं नीम के पेड़ को पूजेंगे। हम बहुत जगह देखते हैं कि नीम का पेड़, बरगद का पेड़ या कहाँ कहाँ कोई कोई कुछ पेड़ होते हैं, माताएं जाके खूब पहले सिंदूर टीपे टापेंगी, फिर हाथ जोड़ेंगी, जल चढ़ाएंगी, मत्था टेकेंगी, फिर सूत बांधेंगी, चारों तरफ परिक्रमा करेंगी और फिर मनौती करके चली आएंगी, हमारे बेटा हो जाए, बेटी हो जाए। और वहाँ कुछ लड्डू सुहारी भी चढ़ा करके आ जाएंगी। चढ़ा उढ़ा करके आई, आज तक एको बेटा न हुआ। कुतिया गई और वहाँ के लड्डू सोहारी खा आई और चार महीना के बाद उसको छः बच्चे हो गए। भगवान किस पर ज़्यादा खुश हुए? <laughs> इसलिए वो भगवान भगवान को खुश करने के चक्कर में ना रहो, कोई खुश उश नहीं होता है। अपने अपने कर्मों का सबको हिसाब मिलता है, इसलिए भटको मत कहीं।
ये इधर उधर माथा पटकने के चक्कर में। ज्ञानवान जीते जागते देवताओं को पूजो। आप लोग खुद देखो देवी हैं, आप लोगों से बढ़ कर के क्या आप लोगों के समान भी दुनिया में इन नारियों से हट करके कोई और देवी है? जिसको आप दुर्गा माई कहती हैं, वो दुर्गा माई क्या है? आप लोग खुद देखी होंगी। दुर्गा माई को कौन, किसने जन्म दिया? उसकी जननी कौन है? कोई नहीं है। एक कलाकार होता है, मिट्टी लाता है उधर से कहीं से, नाला से, और कुछ लकड़ी जोड़ करके उमा पैरा भर करके और सूत से बांध बांध करके और मिट्टी छोप छाप करके और बढ़िया एक नारी का रूप बना दिया और कपड़ा ओढ़ा दिया, रंग पोत दिया। अब वो दुर्गा माई बन गई, शेरा वाली बन गई। अब उसके सामने आप लोग जा कर के हाथ जोड़ करके, हे माँ आशीर्वाद देना, हमारे बाल बच्चों को सुखी रखना, हमारा रोग ठीक कर देना, हमारे पति को हमारे बस में कर देना, ये आशीर्वाद मांग रही हैं। वो क्या किसको कर देगी जो खुद नौ दिन के बाद जा कर के लपेट करके कहीं गड्ढे में फेंका जाती है और वो फेंकने वाले को नहीं रोक पाती है कि अरे तुम अभी तक मुझे पूज रहे हो, काहे फेंक रहे हो? कुछ नहीं है उसमें, चाहे आप पूजो और चाहे चार डंडा लगा करके उधर तोड़ के फेंक दो, कुछ भी कहने वाली नहीं है। असली दुर्गा को पूजो। आप लोग खुद दुर्गा हैं, आप लोग सरस्वती हैं और आप लोग ही सावित्री हैं, सीता हैं, जगदम्बा हैं। आप लोगों ने जन्म दे करके इन बच्चों को डॉक्टर, मास्टर, इंजीनियर, वकील बना दिया और आप लोगों ने ही ये साधु सन्यासी बना दिया। ये जो बुद्ध, महावीर, Kabir, दयानंद, विवेकानंद आदि बड़े बड़े महापुरुष हो चुके हैं, ये भी तो आप लोगों ने ही तो जन्म दिया है। आप लोगों जैसी किसी नारी ने ही तो जन्म दिया है उनको, और ये महापुरुष बन गए। इसलिए आप लोग अपनी गरिमा को, अपनी महत्ता को और अपने इस महानता को समझ करके भ्रांतियों से ऊपर उठो, भटकना नहीं है कहीं। ये जड़ पिंडियों को पूज करके कुछ नहीं मिलेगा। पूजना है तो अपने घर के उन नर नारियों को, माँ बहनों को, भाइयों को पूजो, ये देवी देवता हैं। और संत गुरुजनों की पूजा करो जो ज्ञान, विवेक, वैराग, शांति, सद्गुण, सदाचार संपन्न हैं। और आप अपने बाल बच्चों को ऐसे देवी देवता बनाइए। जब तक आप मनुष्य की कीमत को नहीं समझेंगे ना, तब तक ना खुद आप लोग महान बनने के रास्ते पर चल पाएंगे, ना अपने आप को, अपने बाल बच्चों को महान बना पाएंगे। जैसे आप लोग इधर उधर पूज पाज करके जीवन बिता रहे हैं, वैसे बाल बच्चों को बना देंगे। तुच्छ तुच्छ नहीं, महान बनो, महान बनाओ। एक सभ्य समाज का निर्माण करने वाले आप लोग हैं। इसलिए कहीं भी अपनी गरिमा को घटा करके, अपनी महानता को घटा करके साधारण स्थिति में भटकने की ज़रूरत नहीं है। और भूत प्रेत जादू टोना कहीं नहीं होते हैं। अभी हम इसमें पूछें तो कई माताएं बताने लग जाएंगी कि साहब भूत प्रेत होते हैं, हमारे फलाने को पकड़ा था, हमारे बाबा को पकड़ा था, हमारे नाना को एक बार पकड़ा था। हाँ, आपके सामने नहीं आया है और कहीं कुछ होगा तो पीछे आया रहा होगा, उसका कोई इतिहास नहीं है, लेकिन हाँ अंदाजे से कहेंगे कि हाँ वहाँ लगा था कि भूत रहा। ये सब केवल मन की भ्रांति है, कहीं भूत प्रेत नहीं होते हैं। अगर भूत प्रेत आपके kuravali में कहीं हैं तो लाओ हमारे ऊपर कर दीजिए, हम प्रयागराज में ले जा कर के संगम में उसको प्रवाहित कर देंगे, चला जाएगा गंगा सागर। ऐसा कहीं कुछ नहीं है भूत प्रेत, कहीं कमजोर नहीं बनना है, विचारवान बने। भूत प्रेत नाम की कहीं कोई चीज़ें नहीं होती है, जादू टोना भी कुछ नहीं होता है। किसी जादूगर के चक्कर में मत पड़ना कि कोई जादूगर तांत्रिक ओझा सोखा बैगा आएगा और झाड़ फूंक करके छू भू करके और आपके दुख को दूर कर देगा। ये हम खुद अपनी कमजोरी से, अ, दुख को बुलाते हैं और इसी कमजोरी में दुख को भगाना चाहते हैं। कमज़ोर लोगों को कहीं शांति नहीं मिलती है। शरीर की कमजोरी कमजोरी नहीं है, मन की कमजोरी बहुत बड़ी कमजोरी है। इसलिए मैंने पहले ही कहा, समझदार बनने की ज़रूरत है। जहाँ लोग समझदार होते हैं वे कहीं इन भ्रांतियों में, अंधविश्वासों में और जादू टोना में, भूत प्रेत के चक्कर में और मिट्टी पत्थर पूजने में और लकड़ी गोबर गणेश आदि आदि। अब ये माताएं तो पता नहीं ये गोबर का गणेश बगा-, बना करके पूज डालती हैं। अगर गणेश जी आ जाएं तो आप लोगों के सामने से मुकदमा चला देंगे कि तो हमारा इतना बड़ा अपमान, पशु की टट्टी की से हमारी शक्ल बनाओ। अगर बनाना ही है तो मिट्टी की बना लो और नहीं तो सोना चांदी की बनवाओ, धातु की बनाओ, गोबर की। लेकिन इन पंडितों ने तो सब कुछ करवा लिया है। अब गोबर, दूध, दही, घी तो खाने की चीज़ है, और वो कहा कि नहीं, पंचगव्य के नाम पर दूध, दही, घी के साथ साथ गाय का गोबर और उसका पेशाब भी खाने की चीज़ है, बहुत पवित्र होती है। और इसीलिए कह दिए कि नहीं, गोबर का भगवान बना लो, गोबर का भगवान बना लेंगे तो वो बेड़ा पार कर देगा।
आप लोगों को जीवित बेटा चाहिए, अब जीवित पति और पत्नी चाहिए, अब जीवित डॉक्टर और मास्टर चाहिए, तभी ना वो बच्चों को पढ़ाएगा और दवाई देगा। और फिर जीवित नर नारी से ही शादी करते हैं अपने बेटा बेटी की। लेकिन भगवान कैसा चाहिए? जीवित नहीं चाहिए, मरा हुआ चाहिए। वो मिट्टी पत्थर का और लोहा लकड़ी का और गोबर का, यही भगवान। कैसा गजब है तमाशा ना, यही है samajhdari. और ये हमारी भारतीय परंपरा में खूब चल रहा है। और इसके मूल में कौन है? बाबा लोग हैं, समाज के अगुआ लोग हैं। और उन्होंने, उनके पास सदा से विद्या और शिक्षा का अधिकार था। और इसी वर्ग में एक इतना समझदार टैलेंटेड रहा और भ्रांतियों का विरोधी रहा, और इसी वर्ग में पुरोहित वर्ग एक रहा। इन ब्राह्मण समाज में पुरोहित वर्ग सदा से, चाहे देखो ब्राह्मण पुरोहित हो, कबीरपंथी पुरोहित हो, वैष्णव पुरोहित हो, सन्यासी पुरोहित हो, कोई भी पुरोहित होगा, पुरोहित वर्ग कभी नहीं चाहता है कि समाज अंधविश्वासों से दूर उठे। वो चाहता है कि जैसे तैसे उसके जाल में फंसे रहो और उनको दक्षिणा दान देते रहो और उसके आज्ञा में चलते रहो, और वो जैसे कहा है वैसे इधर उधर सर पटक करके आप मनाते रहो। लेकिन जहाँ एक विचारवान रहा, उसी ब्राह्मण समाज में एक से एक योग्य महापुरुष हुए हैं। सदगुरु Abhilash Saheb जी उसी में से निकले, महातार्किक महावैज्ञानिक चिंतन वाले। सदगुरु Kabir साहब की परंपरा में पचासों ऐसे महापुरुष हुए जो ब्राह्मण समाज से आए और महाविचारवान थे। हम लोग कब विचारवान बनेंगे? इसलिए सदा विचार करो मोरे भाई, जौलो देह बिखर नहीं जाई। अब बिन विचार भटकत फिरे पकड़ी शब्द की छाह। बिना विचार के ये माताएं बहनें भाई लोग कोई भी हो, सब भटकते रहते हैं जहाँ तहाँ। पढ़ाई लिखाई के कोई इसमें महत्व नहीं है। एक से एक पढ़े लिखे लोग इतना भटकते हैं जा कर के मिट्टी पानी तीर्थ मूरत गंगा गढ़ी और भ्रांतियों में कि क्या कहें। इसलिए सब लोग samajhdari अपनावें, गहरी samajhdari होनी चाहिए, पढ़ाई लिखाई का सही उपयोग होना चाहिए, वैज्ञानिक चिंतन होना चाहिए। आज ये देवियों में भी साइंस पढ़े लिखे हैं भी, लेकिन अन्य चीज़ों में हर चीज़ लॉजिकल विचार रखेंगे, लेकिन जब दुख मिटाने की बात आएगी, भ्रांतियों से ऊपर उठने की बात आएगी, तो सारे बुद्धि विचार को ताक में धर देंगे। बाबा ऐसे कह रहे थे, पंडित जी ऐसा कह रहे थे, अमुक गुरु ऐसा कहे थे, ऐसा मानना चाहिए, नहीं तो भगवान नाखुश हो जाएगा और देवता नाखुश हो जाएगा।
तो कहीं जा रहे थे, बिल्ली ने रास्ता काट दिया तो घबरा गए। बिल्ली रास्ता काट दिया तो क्या हो गया, अरे जाओ कुछ नहीं होना है। शेर रास्ता काटे और उधर से बाघ निकल आवे तब समझना कि हाँ जरूर खतरा है। और कहीं तेल लेकर तेली सामने आ गया तो बंटा ढार। तेली कौन आपका नुकसान, जब तेली नुकसानदेह है तो तेल तो महा नुकसानदेह, क्योंकि तेल के कारण वो तेली हुआ है। तो सबको अपने अपने घरों से तेल फेंक देना चाहिए, तेल ना बनाओ ना खाओ। लेकिन नहीं, तेली का बनाया हुआ तेल आप लोगों ने खूब उपयोग किया, शरीर में लगाया, पकवान बनाया और मालिश किया और तेली को दोषी बना दिया। नाई, नाई से बाल बनवा लिए और नाई को कहे दूर रहना, अछूत हो तुम। धोबी से कपड़ा धुलवा लिए और धोबी को घर में घुसने ना दिए। मिस्त्री से मकान बनवा लिए, उसी मकान में रह रहे हैं और मिस्त्री कहते हैं तुम दूर रहना, पतरी में भोजन इनको देंगे। ये सब केवल भ्रांति है, कुछ नहीं, सब मनुष्य हैं। मनुर्भव जनया दिव्यम जन्म, मनुष्य बनो और दिव्य जन समाज पैदा करो, ये हमारे वैदिक ऋषियों ने कहा है। मनुष्य, और सदगुरु Kabir ने तो इसके लिए खूब कहा है। इसलिए इन छोटी-छोटी बातों पर सबको ध्यान होना चाहिए। मंगल बुध उत्तर दिश काला, मंगल और बुध को उत्तर दिशा में जाओ तो काल है, जिंदा नहीं लौट पाएंगे। तो उत्तर दिशा में इधर से जाने वाले सभी ट्रेन और बसों को रोक देना चाहिए, क्योंकि उनके ऊपर खतरा है ना। तो कोई रुकी है आज तक? खूब भीड़ लगी है रोड पर। अमुक दिन बाल बनवाना चाहिए, अमुक दिन नहीं, अमुक दिन सिर धोना चाहिए, अमुक दिन नहीं, अमुक दिन इधर जाना चाहिए, अमुक दिन नहीं। सब बेकार की बात है। विचार करो, samajhdari रखो और जिस दिन जिस समय उचित ना हो वो ना करो। एक व्यक्ति था, एक जगह एक तहसील में जाकर के फार्म डालना था और फार्म डालने पर वहाँ पर पचास हजार का लोन सबका माफ हो रहा था। और एक सज्जन थे, उनकी पत्नी ने कहा जाओ जी सुनो, देखो आज हमारा जो लोन है अभी अखबार में निकला है कि फार्म डाल देंगे तो उसकी माफ़ी हो जाएगी, बहुत अच्छा रहेगा, पचास हज़ार रुपये हमारा, अ, जो उसका पे करना है बचत हो जाएगी। तो तैयार तो हुए, लेकिन जैसे ही बाहर निकले एक व्यक्ति ने छींक दिया, ओ आज तो अशुभ हो गया है, आज नहीं कल चलेंगे। और तीन चार दिन का टाइम था मात्र।
तो उस दिन रुक गए। दूसरे दिन जब चलने लगे कपड़ा उपड़ा पहन करके तो किसी ने टोक दिया, तो फिर रुक गए, फिर आज अशुभ हो गया। तीसरे दिन चलने लगे तो एक छूछा घड़ा लेकर के आ गया, तो फिर रोक दिए, स्थगित कर दिए, ना गए। क्या बताए, बड़ा मन महसूस के रह जाते, ये कौन, कोई ना कोई आ जाता है। जैसे ही चौथे दिन निकले, थोड़ा दूर आगे बढ़े, बिल्ली ने रास्ता काट दिया, अब फिर लौट पड़े और अब जा नहीं सकते। पांचवें दिन गए, पहुंच गए तहसील और कहे कि तहसीलदार साहब हमें अमुक फार्म दीजिए। कहे कौन सा फार्म? कहे वो लोन माफ़ी का। कहे वो तो कल शाम को ही चला गया दिल्ली, और जहाँ से बड़े ऑफिस से माफ़ होना है वो सारे जितने लोगों ने फार्म डाला था सबका चला गया। अब ये छटपटा के रह गए। चारों दिन चले, लेकिन कहीं कोई छींक दिया तो कोई छूछा घड़ा आ गया, तो बिल्ली ने रास्ता काट दिया। चले जाते तो क्या हो जाता, नुकसान। हम इन भ्रांतियों में पड़ कर के बहुत नुकसान अपना करते हैं। इसलिए इन सब बातों से ऊपर उठें और सच्चा विचार रखें। ये विचार किसी के एक के नहीं हैं। जैसे धूप आई है तो धूप किसकी, हिंदू की कि मुसलमान की, ब्राह्मण की कि शूद्र की, स्त्री के कि पुरुष की, सबके लिए है। ये धरती, ये हवाएं, ये सूरज और ये चांद, आग, पानी सब की है। ऐसे ही ज्ञान सबके लिए है। जो कोई ज्ञान को अपनाएगा वही सुखी होगा, और जो ज्ञान को नहीं अपनाएगा वही भटकता रहेगा, डामाडोल रहेगा। इसलिए ज्ञान, भक्ति, सदाचार, सत्संग से जुड़ करके अपने जीवन को खुशहाल बनाओ, अपने बाल बच्चों को सुसंस्कारी बनाओ। आज ज़्यादा शिक्षित बनाने से ज़रूरत है कि संस्कारी बनाना। शिक्षित तो सब लोग हो रहे हैं, शिक्षित हो हो करके और डॉक्टर मास्टर भी हो करके अगर शराब पी रहे हैं, गालियाँ दे रहे हैं, लड़ झगड़ रहे हैं, पत्नी को ही पीट रहे हैं और अपने बच्चों को ही आवारा बना रहे हैं, तो क्या मतलब हुआ ऐसे शिक्षा से? अशिक्षित रह जाना अच्छा है अगर संस्कारी हैं तो। इसलिए सब लोग सही दिशा में चले। अब माताओं, आप लोग ये ना मानिएगा कि हम लोग तो स्त्री हैं क्या कर लेंगे। आप लोग बहुत कुछ कर सकती हैं। आप लोगों के ही गोद में बच्चे पलते हैं और इन बच्चों को ऐसे विचार दे सकती हैं कि जो पूरे देश को बदल सकती हैं। इसलिए ऐसा कुछ जीवन अपनाओ, विचार अपनाओ, संस्कार अपनाओ, जिससे आप लोग सुखी हो सकें, बुढ़ापा सुखद बढ़िया से बीते। भक्ति ज्ञान विचार का आधार लेकर बहुत मोह माया में न डूबो। और बच्चे बड़े हो गए, वे अपने ढंग से जिए करेंगे, कमाए खाएंगे, उनके मोह में इस बुढ़ापे में भी ना लटके रहो। bhajan का काम करो और विचारवान संतों से जुड़ करके अपने आप को पहचानो। आप शरीर से अलग अविनाशी आत्मा हैं और ये शरीर के दुख सुख में ही ना अटके रहो। जिनको सुख दुख झूठे हैं वो भव से पार गया है।
इसलिए ये सुख दुख तो आते जाते रहेंगे, इससे ऊपर अपने आप अविनाशी आत्मा को जान करके सब तरफ से निर्मोह निष्काम हो करके आत्म शांति के हिस्सेदार बने, यही जीवन का महान लाभ है। बस अपनी बात यहीं पर मैं समाप्त करता हूँ। हमारे बीच पूज्य श्रद्धेय श्री साहेब जी विराजमान हैं। आप Kabir ashram बैगवा Kaushambi से पधारे हुए हैं। और श्रद्धेय संत श्री vikas saheb जी, आपसे निवेदन है कि आप अपने ज्ञान गंभीर विचारों से हम सबको लाभान्वित करने की कृपा करें। बोलिए सदगुरुदेव की जय।
बोलिए सदगुरु देव की जय। पूजनीय संत समाज, धर्म प्रेमी बंधुओं और श्रद्धा मूर्ति माँ बहनों, एक kuravali निवासी माताएं हैं और भक्तिमती उमा माता बहुत दिनों से कहती रहीं कि साहब आइए, एक बार और आ जाइए। तो जब यहाँ बड़ा कार्यक्रम हुआ था उस समय हम लोग आए थे, जब तूफान आ गया था। अब की बार तो तूफान नहीं है। अब इधर इनका भी धीरे धीरे शरीर बुढ़ापा की ओर बढ़ गया है, तो सोचती हैं कि अब अपना ही जीवन बुढ़ापे में कठिन हो जाता है जीना, तो अतिथियों को, संतों को ये सब बुला बुला करके झंझट लेना तो ठीक नहीं। तो लेकिन फिर भी अब वो कहती रही तो आना हो पाया, आप सबसे मिलना हुआ। जैसे जैसे बुढ़ापा आता है तैसे तैसे दुख मालूम पड़ता है, पहले मालूम नहीं पड़ता। फूल जब खिलता है तो दुनिया लोग उधर आकर्षित होती है, बड़ा मोहक होता है वो। और फिर धीरे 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 जैसे दोपहर का सूरज ऊपर चमकता है तो हर नर नारी जवानी की ओर बढ़ जाते हैं और फिर ढलान की ओर आते हैं। धीरे धीरे शरीर में रुखड़ापन और बदलाव आते आते लोग बार बार देखते हैं कि अब वो चमक नहीं रह गई, बल बचपना चला गया, अब तो मैं बदल रहा हूँ। बड़ी निराशा होती है।
लोग हाथ पैर देखते हैं, शीशा के सामने बार बार खड़े होते हैं, तो कई बार दर्पण में तो नाराज़गी आती है कि दर्पण को तोड़ डालें क्या, ऐसा हम क्यों हो गए हैं। लेकिन कोशिश करते हैं, खाते हैं, पीते हैं, बहुत युक्ति निकालते हैं, विटामिन्स ढूंढते हैं, लेकिन ये शरीर का नियम है बदलते रहना। एक दिन ऐसा आता है कि मन पस्त हो जाता है और कुछ नहीं सुहाता है, फिर चारों तरफ से दुख घेर लेता है। सदगुरु Kabir कहते हैं, बहुत दुख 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 की खानी, तब बचिहो जब राम ही जानी। बहुत दुख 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 की खानी, तब बचिहो जब राम ही जानी। राम ही जान युक्ति जो चलई, युक्तई ते फंदा नहीं परई। और, और थोड़ा आगे कह देते हैं कि युक्त युक्त चला संसारा, निश्चय कहा न मान हमारा। लंबा पद है, लेकिन इसी तीन बिंदुओं पर हम थोड़ा विचार करते हैं कि बहुत बहुत दुख दुख की खानी। ये खानी क्या है? चार खानियाँ तो नाम सुने होंगे, चौरासी लाख जिसको कह देते हैं लोग। तो चौरासी है कि पचासी है कि छियासी है, आप लोग जानते हैं कितना होगा, लेकिन सुने हैं। लेकिन एक अर्थ लगाएं, चौरासी कहते हैं चार राशि को, राशि कहते हैं ढेर को। कहते हैं एक बहुत बड़ी रास खड़ी हो गई। जैसे जब अन्न कूटा जाता है, धान गेहूं, तो उसका जो ढेर लगाया जाता है तो उसे राशि कहते हैं, रास खड़ी करते हैं। तो उसमें बहुत दाने होते हैं, एक एक दाने बिखेर दो तो रास खत्म हो जाती है। बहुत लोगों का जहाँ जमावड़ा होता है उसे समाज कहते हैं। एक एक आदमी चला गया तो समाज नाम की चीज़ नहीं रहती है। देखो एक समाज, देवियों का समाज यहाँ लगा है, एक एक करके आए समाज बन गया, एक एक करके चले जाएंगे, समाज कहाँ है। तो ये चार जो खानियाँ हैं, चार ढेर हैं। पशु का एक ढेर है और पक्षियों का एक ढेर है, कीड़ों का एक ढेर है, मनुष्य का एक ढेर है। चारों इस ढेर मतलब खानी, खदान, ये खदान मानो इसमें खूब निकलते हैं, पैदा होते हैं। तो चारों खानियों के जीवों को बहुत दुख है।
मनुष्य तो एहसास करता है दुख का इंतजाम और दुख का नाश भी कर देता है। यहाँ दुख बनाना और दुख को नष्ट करने का दोनों इंतजाम है। और पशु में, कीड़े मकोड़ों में, पक्षियों में, ये तीन खानियों में कोई व्यवस्था नहीं है। कोई व्यवस्था है? नहीं है। तो इसमें बहुत दुख है। मनुष्य महान कहा जाता है, बड़े भाग मानुष तन पावा। ऐसा एहसास होता है कभी कि इतना शास्त्रों में लिखा गया, संत महापुरुष कहते हैं बड़े भाग मानुष तन पावा, तो ये क्या भाग्य हो गया हमारा? क्या यही हाड़ चाम का शरीर दिखाने के लिए कि कुछ करने के लिए? कुछ करने के लिए है, इसे कुछ ऐसा चीज़ किया जाए, ऐसा जीवन जिया जाए, जैसे अभी संत श्री राम साहब जी के द्वारा श्रवण कर रहे थे, कुछ जीने की बात किया जाए। लोग यहाँ चीज़ें की बात, चीज़ों की बात करते हैं, हाल चाल में पूछते हैं, कहो भैया राम राम, राधे राधे, कहो क्या हाल चाल है, बच्चे ठीक ठाक हैं, अन्न बोया गया कि नहीं, खेती बाड़ी ठीक है, घर बना ठना है, सब यही चीज़ों की बात करते हैं। कोई नहीं कहता कि तुम्हारे जीवन में सद्गुण की सामग्री इकट्ठा हुई, कल्याण का काम कुछ करते हो, शांति मन में रहती है, दया क्षमा शील संतोष कुछ कमाए हो, सत्संग किए हो कि नहीं, ध्यान करते हो कि नहीं, संतों का दर्शन किए हो, संत घर में आते जाते हैं, दीक्षा उपदेश लिया कि नहीं, कोई पूछता है भला? नहीं पूछते हैं। बस जय सिया राम भैया, बहुत बढ़िया, चकाचक, और कुछ चकाचक नहीं है। सब बेचारे सिर्फ माथा पकड़े बैठे रहते हैं, क्योंकि जीवन का कोई नक्शा नहीं बनाए हैं। जैसे कोई घर बनाते हैं, चाहे थोड़ा सा हो, एक कमरा बनाना हो अथवा दस कमरा बनाने हो, कोई साधारण मकान बनाना हो अथवा भव्य भवन बनाना हो, कोई महल, सभी मकानों में अच्छा और बुरा कुछ नक्शा लोग बनाते हैं। सामान्य आदमी है तो एक कमरा बनाता बनाता है तो उसका कुछ अलग से अब साधारण तौर से नक्शा बना लेता है अपने मन में कि इतना बड़ा ऐसा बनाना है, इसमें अलमारी यहाँ देना है, सीढ़ी यहाँ देना है, दरवाज़ा यहाँ देना है, खिड़की यहाँ देना है। और जो लोग बड़े मकान बनाते हैं, लखपति करोड़पति लोग, तो वहाँ तो फिर दस बीस हजार लाख दो लाख तो नक्शे के बनाने में देते हैं। बड़े बड़े जहाँ कॉलोनियाँ ठेकेदार लोग पास करवाते हैं तो कई लाख रुपए का तो नक्शा ही पास करवाते हैं, मैप बनाते हैं। तो क्या हमने अपनी ज़िंदगी में कोई मैप बनाए हैं? हमको ऐसा ज़िंदगी जीना है, नहीं, बस मनमानी जैसे ही तैसे गाड़ी हाँक दिए हैं बिना ब्रेक के, कोई नक्शा ही नहीं है। <clears throat> देखो, एक लड़का लड़की की शादी हुई, कोई नक्शा नहीं बना, बस शादी होए, माता पिता बस डीजे डाजे बजवा करके भेज दिए, जाओ। अरे कुछ तो पढ़ा दिए होते कि बेटी यहाँ से जाओगी तो इस तरह से रहना होगा, ऐसा तुम्हें रहना है विवाह करके। हाँ, वहाँ तो कहा गया विवाह, विवाह का मतलब होता है विशेष ढंग से ज़िंदगी जीना। लड़की लड़का जब मिलते हैं वो जवानी अवस्था रहती है, माता पिता सास ससुर बूढ़े बुजुर्ग ननन देवर तमाम मिलते हैं, एक बड़ी जिम्मेदारी होती है, तो विशेष ढंग से जीवन जीना है। लेकिन कुछ नहीं पढ़ाया गया, कोई उद्देश्य नहीं बनाया गया, लड़का भी लड़की भी बस शादी करके भेज दिया गया। अब वहाँ जब गई लड़की अथवा लड़का तो वहाँ कुछ जीने की अकल नहीं, दोनों भिड़े तो खटपट करने लगे, माता पिता से खटपट हो गया, अतिथि आता है वो भी निराश चला जाता है, कोई किसी के साथ सुंदर व्यवहार बर्ताव नहीं, क्योंकि नक्शा नहीं बनाया गया, मैप नहीं बनाया गया, लक्ष्य नहीं हाँ, बनाया गया। जीवन का लक्ष्य बनाओ, सुबह उठ करके रोज ये निर्णय करो मुझे ऐसी ज़िंदगी जीना है। कम से कम दिन भर का तो नक्शा बनाओ। बनाएंगे आप लोग? रोज सुबह उठो और आंख मूंद करके अपने इष्ट, जिन्हें आप गुरु मानते हो, देवता मानते हो, भगवान मानते हो, उस भगवान के सामने मानो निर्णय लो कि हे प्रभु मुझे आज शाम तक बढ़िया जीवन जीना है। कैसा बढ़िया? मुझे हंसते मुस्कुराते हुए प्रेम से व्यवहार करना है लोगों के बीच में। मुझे आज झूठ नहीं बोलना, आज गलती नहीं करना, आज मुझे कटु नहीं बोलना है, सबसे मीठा मीठा बोलना है। पति के साथ, माता पिता के साथ, देवरान जेठान के साथ, पड़ोसी के साथ भी अच्छा बर्ताव करना है। निर्णय लो सुबह सुबह कि हे प्रभु आज मुझे ऐसी शक्ति दो कि मुझे कोई कुछ भी कह दे तो आज मैं सह लूँगा। ऐसा नक्शा बनाओ मन में, तो आप देखेंगे कि दिन भर आपका बढ़िया जीवन रहेगा। और फिर सुबह होगी, शाम को धन्यवाद दो। शाम को जब लेटो, विश्राम की ओर चलो, तो जब विश्राम आंख मूंद के जब सो जाते हैं तो छोटी मौत आ जाती है। बड़ी मौत इसलिए नहीं कहते हैं कि बड़ी मौत में सदा के लिए चला गया हो।
और जब नींद आ जाती तो छोटी मौत है वो। तो उस समय निर्णय ले लो कि हे प्रभु मैं मौत के मुख में जा रही हूँ, पता नहीं फिर ज़िंदगी लौटे कि नहीं। अब सोते समय सही सदा के लिए सो जाएं तो, तो निर्णय ले लो, क्षमा मांग लो अपने परिवार से, लोगों से। सामने ना जा सको तो आंख मूंद के प्रभु से क्षमा मांग लो, गुरुदेव से क्षमा मांग लो कि आज मैं दिन भर में जो कुछ गलती किया हूँ, हे प्रभु मुझे क्षमा करना। फिर जीवन रहा तो मैं फिर आपके सामने अच्छा जीवन जीने का प्रयास करूंगी। और प्रेम से हंसते हंसते सो जाओ, देखेंगे कि बढ़िया नींद लगेगी, कोई खराब सपना भी नहीं होगा। सुबह जगेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा, मन मक्खन रहेगा, आप मुस्कुराते हुए उठेंगे। और फिर थोड़ा सा दो चार पाँच मिनट निर्णय ले लो, मुझे आज फिर नया जीवन मिला है, हे प्रभु आपको धन्यवाद है। देखो मेरे परिवार में सब लोग अच्छे हैं, सब जीवित हैं, सब खुश हैं, मैं खा पी रही हूँ, मुझे कोई कमी नहीं है, कोई कमी ना, कोई शिकायत नहीं। और फिर हंसते हुए काम में लग जाओ। इस तरह पाँच पाँच मिनट दस दस मिनट भी अगर निर्णय ले लो तो जीवन इतना बदल जाएगा, इतना बढ़िया हो जाएगा। ये नक्शे का परिणाम है, निर्णय का परिणाम है, कुछ जीवन जीने का लक्ष्य का परिणाम है। जीवन में जो कुछ खुशहाली होती है, हमने कुछ सोचा है उसके पहले। तो ये संसार में जो जन्म हुआ है तो बहुत दुखमय है। देखो अभी दुख गिना रहे थे संत श्री राम साहेब जी कि ठंडी लगती है, दुख ही तो है। और ये सत्संग भी होता है तो किस लिए? चल करके घर से आए तो दुख मिटाने के नाम से कि चलें सत्संग सुने, कुछ मन में शांति आए। दुख बढ़ाने के लिए तो नहीं आए। अगर वहीं से पता चलता कि महाराज जी वहाँ दुख बढ़ाएंगे हमारा, तो वहीं से लौट जाते कि ऐसे सत्संग से हाथ जोड़ लो भाई, नहीं जाएंगे। पता है कि सत्संग में जाने से कुछ जीवन जीने की कला मिलती है, कुछ अकल मिलती है, जीने का संदेशा मिलता है, कैसे हम जीवन जिए उसका रास्ता मिलता है, इसलिए सब लोग आए हैं कुल मिलाकर के दुख मिटाने के लिए। धर्म कर्म करते हैं या कुछ भी पूजा पाठ करते हैं दुख मिटाने के लिए। हाँ, जब रास्ता सही नहीं होता है, उल्टा होता है, विपरीत होता है, तो वही गलत कठिन हो जाता है, दुखमय हो जाता है। देखो रास्ता तो सभी चलते हैं, लेकिन एक उल्टा चलता है, एक सीधा चलता है। जब उल्टा चलता है आदमी तो अपना मंजिल, अपना घर बहुत दूर होता चला जाता है जहां हम पहुंचना चाहते हैं। और जब सीधे चलते हैं बहुत जल्दी पहुंच जाते हैं।
तो सीधा चलना आरंभ करें। चलते तो सब हैं, लेकिन चलने का तरीका तो होना चाहिए। तो एक बहुत बड़ा पहलवान था, गया चौराहे में खड़ा हुआ, ऑटो वाले से बोला मुझे पहुंचाओ वहाँ। बोला पचास रुपये लगेंगे। अरे पागल कहीं का, पचास रुपये एक किलोमीटर पड़ता है, पचास रुपये लेगा। तो अब उसे रास्ता भी नहीं मालूम था कि वो मंजिल जहाँ तक मुझे जाना है तो एक किलोमीटर, लेकिन कहाँ किधर है। वो आदमी कहें देखो मैं पहुँचा दूंगा। जब वो तैयार नहीं हुआ, पचास से कम नहीं हुआ, तो चल पड़ा अपनी गाड़ी लेकर किसी दूसरे को बैठा करके। तो सोचा कि मैं पहलवान हूँ, एक किलोमीटर तो दौड़ ही लूँगा। तो टेम्पू के ऑटो के पीछे पीछे दौड़ा। अब वो ऑटो विपरीत दिशा में पहुंच गया। पहले तो चौराहे से एक किलोमीटर उसको जाना था, लेकिन अब वो दो किलोमीटर हो गया, तीन किलोमीटर हो गया। एक जगह चौराहे पर रुका, दूसरा चौराहा था, तो पहलवान बोला कि टेम्पू वाले रुको, अब तो पचास से कुछ कम करोगे ना, अब तो काफ़ी चल आए हैं, अब तो पच्चीस में काम हो जाएगा। कहें अरे भाई तू कैसा आदमी है, मैं उल्टी दिशा में आया हूँ, अब मैं सौ रुपये लूँगा तुमसे। कहीं इतनी देर तक चला हूँ तब भी कम नहीं करते हो। कहीं अरे उल्टी दिशा में आए हो, तुम्हारा घर यहाँ से अब तीन चार किलोमीटर हो गया। तो ऐसे ही जब हम उल्टी दिशा में दौड़ेंगे, चाहे जितना बड़े तेज वाहन से, तो घर तो दूर हो जाएगा। ऐसे ही हम पूजा पाठ करते हैं, सब बढ़िया है, लेकिन उल्टा कर देते हैं। तो हमारी जो स्थली है, जहां हम पहुंचना चाहते हैं, जो प्राप्त करना चाहते हैं, वो उल्टा हो जाता है। एक जगह चूहा था, बहुत से चूहे तो सोचे कि मेहनत करने से कभी आदमी भूखों नहीं मरता है, तो हम लोग भी मेहनत करें, मेहनत का फल है सुखदाई। तो एक चूहा ताज़ा और मोटा ताज़ा था, पूंछ ताना और दौड़ करके एक मकान में, कच्चे मकान में प्रवेश किया। वहाँ दीवार को काट दिया और कहा कि यहाँ ज़रूर खाने को होगा। आगे घुस गया भीतर, और वहाँ एक पक्की दीवार थी, उसे भी काटा, उसको भी काट कर अंदर घुसा। वहाँ कुछ बोरे लगे थे, लेकिन उसको खाने के लायक कुछ नहीं था। तो एक टोकरी रखी हुई थी, तो देखा कि इसमें कुछ खाने को है। बंद थी टोकरी चारों तरफ से, बांस की टोकरी थी। तो सोचा कि इसमें ज़रूर कुछ है।
तो उसको काटने लगा, उसके दांत मसूड़े कट गए, मुख से खून निकलने लगा चूहे के, लेकिन काट दिया बहुत तेज़ दांतों से, कुतर दिया। और अंदर जैसे घुसा तो वो बंगाली का घर था, सपेरों का, सपेरा सांप दिखाता था वो, तो झबिया में सांप को ले जा कर के ढांक के रख दिया था। भूखा प्यासा सांप था और गुस्साया हुआ, और जैसे ही चूहा अंदर घुसा कि कुछ खाने को मिलेगा टोकरी में, तो ऐसे सांप वहाँ नाराज़ था और उसे डस लिया और निगल गया, क्योंकि सांप का भोजन ही है चूहा। तो देखो मेहनत तो किया लेकिन बहुत उल्टा परिणाम निकला। अब सीधा परिणाम कैसे होता है? एक किसान था, किसान अपने खेत को जोत रहा था, इतने में शंकर और पार्वती दोनों भ्रमण करते हुए चले जा रहे थे, पति पत्नी अपने बैल को लिए हुए थे। तो बोले, पार्वती कहती हैं कि अरे मालिक प्रभु देखिए किसान पगला गया है, अपने बैलों को मार रहा है। जब बारह बरस का सूखा पड़ गया है और ब्रह्मा जी ने ये आर्डर कर दिया है कि बारह बरस का सूखा पड़ेगा, पानी नहीं बरसेगा, जब पानी नहीं बरसेगा तो अन्न कहाँ पैदा होगा? और ये बेकार खेत में परेशान है, बैलों को मार रहा है, हल तोड़ रहा है, तो बिना पानी के कहाँ फसल होगी? तो शंकर जी ने कहा हाँ बात तो सही है, चलो इसको मना करते हैं, किसान को परेशान ना हो, क्योंकि इसको पता नहीं होगा। गए दोनों, अरे भैया किसान क्यों परेशान हो? किसान हल को रोका और बोला कि देखो हमें पता है कि बारह बरस का सूखा पड़ गया है, तो हम सोचते हैं कि बारह बरस अगर हम बैठे रहेंगे घर में, हमारे हाथ पैर भी कमज़ोर हो जाएंगे, हमारे बैल जोतना भूल जाएंगे, हल में दीमक लग जाएगा और जंक लग जाएगा हल फाल में, तो भाई अब खेत में जंगल हो जाएगा, बंजर हो जाएगा। तो इसलिए हम अभ्यास कर रहे हैं, सकारात्मक ढंग से सकारात्मक दिशा की ओर मेहनत कर रहे हैं और मेहनत का फल निरर्थक नहीं जाता। बोले वो तो ठीक है, मेहनत का फल मिलता है, लेकिन जब सूखा पड़ा है तो कैसे? कहीं ना अपना तुम जाओ काम करो, शंकर हो चाहे जौन हो, किसान आदमी तो भाई कोई गंवई देहात डरता वरता नहीं, कोई प्रधानमंत्री पहुंच जाए तो <clears throat> तो अपने किसानी मस्त हो, जाओ तुम मुझे जोतने दीजिए, काम रोक देते हो। चले गए। जब रास्ते में चले जा रहे थे तो पार्वती के दिमाग में सूझा कि अभ्यास के लिए ये एक किसान साधारण अनपढ़ गंवई आदमी अभ्यास रोक नहीं रहा है, क्योंकि भूल ना जाए, बैल ना भूल जाए, इसकी इस कमज़ोर ना हो जाए, हाथ पैर ना कमज़ोर हो जाए, इसके नाते अभ्यास कर रहा है इतनी कड़ी मेहनत धूप में। तो कहीं हमारे शंकर जी डमरू बजाना ना भूल जाए, नाचना ना भूल जाए, नहीं सब गड़बड़ हो जाए। जरा देखें तो, कहे प्रभु आप जरा डमरू बजाइए तो। कहे नहीं, ब्रह्मा जी ने आर्डर दिया है कि जब डमरू बजेगा तब वर्षा होगी, बारह बरस तक डमरू नहीं बजना चाहिए, तो मैं डमरू क्यों बजाऊं, ब्रह्मा जी की बात खराब हो जाएगी। कहे नहीं नहीं, मुझे शक हो रहा है कि तुम भूल जाओगे, डमरू बजाना भूल गए तो सब गड़बड़, तो शंकर जी को फिर कौन पूछेगा। कहीं कहा मान लो तो जानते हो, नारी का हठ, राजा का हठ, बालक का हठ और साधु का हठ, अगर ये हठ चारों कर लें तो कोई कुछ कर नहीं सकता, अपने हठ के सामने फेली कर देंगे। तो पार्वती का भी हठ रहा, कहीं नहीं नहीं लो मैं अब अनशन में बैठती हूँ, जल्दी बजाओ डमरू, नहीं चल नहीं सकती हूँ। तो कहीं ना भाई तू नहीं मानेगी तो बजवाई डालेगी। तो डमरू निकाले अपने थैले से और फिर बजाना चालू किए, कहीं नाच कर दिखाओ जरा, तो नाचना भी पड़ा उन्हें। तो जैसे डमरू की आवाज़ हुई तो बादल बड़े बड़े चढ़े, गड़गड़ाहट की आवाज़ हुई और इतना बारिश हुई, इतना बारिश हुई कि किसान तो फिर क्या कहना, जोते हुए खेत में और पानी गया तो फिर बिल्कुल अमृत जैसे लगा और ला करके धान छींट दिया और फिर पाटा लगा दिया, फिर उगा धान। सब गांव के लोग तो देखते ही रह गए कि बारिश तो हुई लेकिन न बैल है न हल है, सब तोड़ ताड़ डाले लोग, खेत में सब जंगल हो गया, उसर हो गया, अब क्या करें। सब लोग ताकते रह गए, हाथ मलते रह गए। और वो किसान जो मेहनत कर रहा था वो अब माला माल हो गया। मतलब सही दिशा में जो मेहनत करता है उसको कमी नहीं होती है, सफल होता है। जो गलत दिशा में मेहनत करने वाला सदैव हाथ मल के रह जाता है। ऐसे ही हम सब पूजा पाठ धर्म कर्म भक्ति करते हैं तो कम नहीं करते हैं, बहुत करते हैं। रात दिन लोग पूजा पाठ धर्म भक्ति भगवान भवानी में लगे हैं, लेकिन सही दिशा न होने से परिणाम अच्छा नहीं निकलता है। परिणाम को भी ख्याल रखना चाहिए। बहुत दुख दुख की खानी तब बची हो जब राम ही जानी। बहुत दुख है ये चारों खानियों में, तो इन दुखों से बचने के लिए क्या करना पड़ेगा? राम को जानना पड़ेगा।
तो राम कौन है? राम तमाम ये सबके अंदर बैठा हुआ राम है। जो रमा हुआ आत्मा जीव है, परमात्मा है, उसे राम कहते हैं। उस राम को जानने के लिए हमें गुरु भक्ति और विवेकी संतों की ज़रूरत है। बिना विवेकी संत मिले उसको बताएंगे नहीं कोई। है पासे भासे नहीं, नालत ऐसे जिंद, तुलसी ऐसो नलिन को भयो मोतिया बिंद। गोस्वामी जी कहते हैं कि पास में है राम, लेकिन पता नहीं चलता है, क्योंकि देखो जब बुढ़ापे में मोतियाबिंद हो जाता है आंखों में ना, तो पास की वस्तु ही नहीं दिखाई देती है। दिखाई देती है? नहीं दिखाई देती। तो क्या करना पड़ता है? तो डॉक्टरों के पास जाके चेकअप करवाते हैं। डॉक्टर कहते हैं भाई आँख में मोतियाबिंद है, ऑपरेशन करवाना पड़ेगा। तो जाओ अस्पताल, डॉक्टर ऑपरेशन कर देता है और फिर देखते हैं कि दिखाई देने लगता है। भीतर रोशनी थी लेकिन एक पर्दा पड़ गया था। ऐसे ही मनुष्यों के, सभी मनुष्यों के भारी शक्ति है, इतनी शक्ति है, उसी की शक्ति से ये जो संसार में चहल पहल हलचल मची हुई है, मनुष्य की ही करामात है। मनुष्य ना होता तो जानते हो ये संसार जंगल रहता, सोया जैसा रहता। और प्राणी हो, पशु पक्षी कृमि कीट आदि चींटी मटा तमाम सर्प बिच्छू बाघ भालू जानवर सुअर बकरी कुत्ता बिल्ली सब रहे, केवल मनुष्य ना रहे तो ये संसार जंगल है, कुछ नहीं है, सूना साना है। मनुष्य की करामात से देखो ये गाड़ियां दौड़ रही हैं, ये भारी ब्रिज खड़ा हुआ है, अपार संपत्ति इसमें उसने लगाया है, इसमें लोग दौड़ रहे हैं और कितना टन माल लेकर के गाड़ियां दौड़ रही हैं, मजबूत ब्रिज बना हुआ है। ये घर, ये शहर, ये बस्ती, ये बिजली, ये मोबाइल, ये कंप्यूटर, नाना प्रकार के साधन और आकाश पाताल में जो हलचल मची है, मनुष्य की करामात है। ऐसा किसी भगवान ने बनाया क्या? किसी देवी देवता हमारे हाँ तैंतीस करोड़ देव देवी देवता का कहीं पता है क्या? नहीं है। तो कुछ जब हो जाता है ज़िंदगी में तो कि क्या ये काम आते हैं क्या? काम तो इसी मनुष्यों में आते हैं, प्राणियों में आते हैं, ये मशीनें काम आती हैं। मनुष्यों की बनाई हुई मशीन सारी बीमारियों को बताती है, सारे शरीर का नाप जोख करती है। तो उसी से पता चलता किसी भगवान ने कोई मशीन बना के भेजा कि तुम्हारे हार्ट के लिए, किडनी के लिए है, ये खून नापने के लिए है, दिमाग नापने के लिए है, बुद्धि नापने के लिए कोई दिया क्या? मनुष्य ने सब बनाया। तो नाना कला कल्पना है मनुष्य की, तुम्हारा नहीं तो तुम्हारे अनुज की।
जितनी भी कला कल्पना है, सोचो इतना अपार संसार में है कि दिमाग वहाँ तक नहीं पहुँचता है, इतना मनुष्य अपार सोचा है। नाना विद्या बुद्धि का जो भंडार है मनुष्य है, तो वो शक्ति सबके अंदर है, बस उसको उद्घाटित करने की ज़रूरत है। जैसे इस पृथ्वी में नाना अपार संपदा है ना, बहुत सारी, इसी में कोयला है, पेट्रोल है, सोना है, चांदी है, पीतल है, तांबा है, पत्थर है, नाना प्रकार के पत्थर मार्बल देखो इसी धरती में है, पहाड़ में है। <clears throat> तो धर धरनी का एक ही लेखा, जस भीतर तस बाहर देखा, जस बाहर तर भीतर देखा, ऐसा कह लो। ये जमीन में जैसे अपार शक्ति है, वैसे ही मनुष्य तन में अपार शक्ति है, इसमें क्या नहीं है। सदगुरु Kabir ने कहा है, यह घट भीतर सोना चांदी, यह घट भीतर हीरा मोती, यह घट भीतर बाग बगीचा, हाँ यही में नौ लख तारा, संतो अधा धुंध अंधियारा। कितना अच्छा भजन है। तो इस घट में सब कुछ है, तो बस उसे उद्घाटन करने की ज़रूरत है। उद्घाटित करो, कैसे होगा? संत विवेकी संत मिलेंगे, वो बताएंगे उसके लिए रास्ता। तो जैसे अभी बताए ना, साहब ने बताया कि इस माताओं के पास अपार शक्ति भक्ति भावना से भरी होती हैं, लेकिन वो सही दिशा बस सही होना चाहिए। देखो पानी में जैसे बहुत बड़ी शक्ति है, उसे बिजली बनाओ, खेत को हरा भरा, पूरा जंगल हरा भरा कर दो। कैसे? बड़े बड़े बांध बना करके नहर निकाल दिया जाता है, दोनों तरफ नहर, ये दोनों तरफ दीवार काम करती है। पानी सही दिशा में बहे, जिधर हम चाहते हैं उधर पानी बह जाए, तो वो क्या करती है, वो दीवार काम करती है। नहर दोनों तरफ जो दीवार होती है, दूर तक हजारों किलोमीटर तक बना दिया जाता है, पानी बहता है, छोटी छोटी नहरें निकाली जाती हैं। वही पानी जो सागर में बह जाता था, वही पानी देखो कितना किसानों के लिए अन्न पैदा करके बाजारों में भरा पड़ा है, ट्रक का ट्रक माल। तो वो पानी बह जाता, बेकार चला जाता, अथवा वही पानी फूट जाए बांध से तो पूरा इतराफ को बहा ले जाएगा, नाश कर डालेगा। लेकिन पानी नहर नहर जाता है, सबका अमृत बन करके पालन करता है। उसी से बिजली देखो तैयार होके आज जगमगा रही है चारों तरफ। कितनी बड़ी शक्ति है पानी में। ये किसने खोजा? ये मनुष्य ने खोजा। कोई भगवान कहीं काल्पनिक भगवान देवी देवता पत्थर का अथवा पेड़ पहाड़ का नहीं बताया, ये मनुष्य के दिल की उपज है। तो इसकी अपनी शक्ति का पता चलता है। <clears throat> जैसे एक शेर था और शेर का बच्चा, और गड़रिए के भेड़ में वो जाकर मिल गया। तो गड़रिए ने उसे पाल पोस लिया कि ये तो अच्छा सा है भाई, एक तो कुत्ता का काम करेगा।
तो धीरे धीरे वो भेड़ दूध पिलाते पिलाते उसको बड़ा किया। बड़ा से तो भेड़ों से वो बड़ा हो गया ऊंचा सा शेर। लेकिन अब भेड़ों के बीच में रह करके भेड़ी जैसा चलता, भेड़ जैसा बोलता, वैसा सिर गड़ा के चलता, बहुत डरपोक हो गया। तो जंगल से जो असली शेर था वो देखा कि अरे मेरी जात बिरादर का ये तो जंगल का राजा भेड़ों के बीच में क्यों है? तो वहाँ से दौड़ा पहाड़ से आकर के, जैसे पास में आया तो सब भागना चाहे, वो भी भागना चाहा। शेर छलांग लगा करके उसकी गर्दन को पकड़ा। जैसे पकड़ा, सारी भेड़ियाँ तो भाग गईं, गड़रिया भी भाग गया कि जंगल से शेर आ गया। और उस अपने प्रजाति को, शेर को पकड़ लिया। तो वो मैं मैं चिल्लाने लगा, कह अरे मूर्ख तू शेर है। कहे नहीं नहीं मैं भेड़ हूँ। कहे नहीं तू शेर है। तो ले जा कर के उसको पानी सरोवर में दिखाया कि तेरा और मेरा देखो परछाई चेहरा एक है ना। तब उसे काफ़ी विश्वास हुआ कि अच्छा लगता है मैं भी शेर हूँ। कहीं दहाड़ जोर से आवाज़ कर, तो जोर से जंगल का शेर दहाड़ा। आ उसे भी कहा कि तू भी इसी तरह दहाड़। तो उसके भी मुख से वही आवाज़ निकल पड़ी शेर जैसे। तब पूरा का पूरा विश्वास हो गया कि अरे मैं भी शेर हूँ, मैं तो भटक गया था, भूल गया था, अपने आप की भूलवश मैं भेड़ियों के बीच में जीवन जी रहा था। ऐसे ही हम भूलवश हैं। अपने आप को जानने के लिए हमें संत गुरुजनों से साहस ज्ञान लेना पड़ेगा। जैसे वो जंगल का शेर आया तब बताया तो उसे साहस आया। ऐसे संत गुरु हमें बताते हैं तो भीतर से ज्ञान फूटता है, जो देवत्व का है, भगवत बुद्धि है, जागृत हो जाती है। तो अरे तो पता चलता है कि अरे ये राम भीतर बैठा, यही तो परमात्मा है, यही तो राम है। इसलिए सबको दैवी शक्ति, गीता में बताया गया है दैवी शक्ति और आसुरी शक्ति। तो, तो आसुरी और दैवी शक्ति, ये दोनों शक्तियां क्या हैं? ये सद्गुण है और दुर्गुण। जिसके अंदर दुर्गुण है वो आसुरी शक्ति है, और जिसके अंदर सद्गुण है वो क्या है? दैवी शक्ति है। तो इसलिए सद्गुण साथी जीव के जहाँ चोर मंग मांझ, आयु भर रक्षा करे जब तक अंत न सांझ। तो सद्गुण की कमाई करे जहाँ रहे अपने परिवार में। दैवी शक्ति का मतलब है कि सद्गुण शक्ति को इकट्ठा करे। दया, क्षमा, शील, संतोष, धीर, विचार, तन, मन और वचन, ये तीन चीज़ें होती हैं। जैसे कि अभी कहीं भागवत की कथा हुई हो और वहाँ जाएंगे तो वहाँ कहेंगे शांति ही शांति ही शांति ही, तीन बार बोलते हैं ना। तीन बार हम लोग साहेब बंदगी साहेब बंदगी साहेब बंदगी करते हैं। और जय सिया राम भैया, जय सिया राम, जय सिया राम हो, तीन बार वहाँ भी कह देते हैं। तो तीन बार का मतलब त्रयवाचा, मजबूती के साथ कोई बात को कहने के लिए कि ये सही है, सही है, तीन बार कहने का प्रचलन हो गया। किसी बात को दावे के साथ कहने के लिए ये सही है। तो जीवन में हमें अपने आप को जानने के लिए मजबूती से सद्गुण की कमाई करना चाहिए कि तन, मन और वचन, तो तीन चीज़ें हैं, तीनों में दोष कुछ होते हैं। तन के दोष, मन के दोष, वचन के दोष, ये इस कुल मिलाकर के दस दोष होते हैं। तो तन के दोष तीन हैं और मन के दोष तीन हैं और चार दोष वचन के हैं। गाली, निंदा, झूठ, ये मन के दोष हैं, और वचन के जो दोष हैं, चोरी, हिंसा, व्यभिचार, ये शरीर के दोष हैं। तो मान, कपट, छल, ये मन के दोष हैं। तो दस दोषों को निकाल डावे तो देवता हो जाता है आदमी। तब कोई भगवत बुद्धि में, भगवत शक्ति में कमी नहीं रहती है, वो देवी देवता हो जाते हैं। तो कहीं अलग से देवी देवता बनने के लिए व्यवस्था नहीं है, अपने घर में ही इन शक्तियों को इकट्ठा करो, दोष को दूर कर दो, बस हो जाएंगे। जैसे इन्हीं बच्चियों में, इन्हीं बच्चों में वो डॉक्टर बनने की क्षमता, मास्टर बनने की क्षमता, कलेक्टर बनने की क्षमता है ना, वो पढ़ाई पढ़ लें, वो डिग्री हासिल कर लें और जब वैकेंसी निकले तो भर्ती हो जाएं वहाँ। तो लोग उन्हें मास्टर कहेंगे, मैडम जी कहेंगे, डॉक्टराइन साहब कहेंगे। और वही साधु बनने की भी शक्ति है। संतों की संगत करके और ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए, मन इंद्रियों को जीतते हुए साधु कहलाएंगे। औरत हो चाहे मर्द हो, साधु बनने की शक्ति उनमें है। बस साहस चाहिए, हिम्मत चाहिए। तो बहुत दुख दुख की खानी तब बची हो जब राम ही जानी। तो राम को जान लेंगे तब दुख से बचने का ये उपाय हो जाएगा। राम ही जान युक्ति जो चलई। अच्छा, राम को जान लेने पर एक और है कि युक्ति से चले पड़ा थे, मनमानी नहीं करना पड़ता है। अब राम को जान लिए, पढ़ लिख लिए, भक्ति कर लिए, भजन कर लिए, लेकिन तम्बाकू खा ले, बीड़ी भी खा ले, पीड़ी और शराब भी पी ले, गाली भी दे ले, चोरी भी कर ले, ये नहीं चलने वाला है। बड़ी युक्ति से फूंक फूंक पैर रख करके चलना होगा।
अच्छा, पैर में जूते मिल गए तो क्या आप खाई खंदक में कूद कूदेंगे क्या? भाला बर्छी पर चलेंगे क्या? नहीं, तब भी बराबर में ही चलना होता है। जूते चप्पल हैं तो भी, नंगे पैर हैं तब तो फिर कंकड़ भी गड़ते हैं, लेकिन जूते चप्पल मिल गए तो भी देख देख करके ही चलना पड़ता है। ऐसे ही जब हम विवेकी विचारवान हो गए तो भी फूंक फूंक करके ही चलना पड़ता है, और बच बच करके दुष्टों से, गलत कर्मों से, गलत बातों से विचार विचार करके। और युक्त ही जा युक्त जो चलई राम ही जान, युक्त जो चलई युक्त से फंदा नहीं पड़ई, तब कोई बंधन नहीं, कोई दुख नहीं, कोई परेशानी नहीं। लेकिन निश्चय कहा न मान हमारा। सदगुरु Kabir कहते हैं कि लेकिन संसार के लोग कहते हैं बड़े युक्ति से महाराज चलते हैं, कोई कहना नहीं मानना चाहता है। आप भी जब किसी से बात करोगे तो लोग कहेंगे बहनी हम बहुत हिसाब से चलते हैं, हमसे कोई गलती नहीं होने पाती है। आखिर गलती नहीं होने पाती, दुख कहाँ से आ गया? <clears throat> कोई कहे कि ए, हमारा घर एकदम चकाचक है, चकाचक है तो गंध कहाँ से आ रही है? जब कोई सड़न है तभी तो गंध आ रही है। और कोई कहे कि यहाँ तो कोई फूल नहीं खिला है, महक कहाँ से आ रही है? बिना सुगंधी के फूल के महक कैसे आ जाएगी? आग नहीं है लेकिन धुआं कहाँ से आ रहा है? बिना आग के धुआं भी नहीं होगा, बिना सड़न के गंध भी नहीं होगी, बिना फूल के सुगंधी भी नहीं होगी। इसी तरह बिना गलती के कोई दुख भी नहीं होगा। गणित है ये, प्रकृति और धार्मिक गणित है। आपके जीवन में सुख है, शारीरिक सुख है, मानसिक सुख है, धन का सुख है, तो ये अच्छे कर्मों का फल है। अगर कोई समस्या है, दुख है, विपत्ति है, तो ये हमारे बुरे कर्मों का परिणाम है। क्योंकि इसी गणित से समझ लो कि बिना आग के धुआं नहीं होती, बिना सड़न के गंध नहीं होती, और <clears throat> बिना फूल के, बिना इत्र के सुगंधी नहीं होती। तो इसी तरह बिना गलती के, बिना बुरे कर्म के दुख भी नहीं होता है, क्योंकि ये जोड़ा है। गलती का परिणाम है दुख और अच्छे कर्मों का परिणाम है सुख। तो इस गणित से अपने कर्मों को सुधार के चलना चाहिए। लेकिन लोग मानते नहीं हैं, कहते हैं हम बड़े महाराज बड़ी सही मार्ग पर चलते हैं, बड़ी युक्ति से चलते हैं, फिर भी दुख हो जाता है। कैसे दुख हो जाता है? जैसा वही तुमको मिल रहा है जो कि पहले से दिया, उसी का फल सामने है, शुभ अशुभ जैसा किया।
जैसा हम शुभ अशुभ करते हैं उसी का परिणाम हमारे सामने आता है। इसलिए हम सबको सद्गुण की कमाई करके आत्मा राम को जान लेना है। ये संसार बड़ा दुखमय है। दुखों से बचने के लिए अपने भीतर राम को जान करके खूब विवेक विचार से सद्गुण की कमाई करें, यहाँ अच्छा व्यवहार करके रहें, अच्छे मार्ग पर चलें और सही दिशा में चलें, तो हम दुखों से बचेंगे और जीवन जीना हमारा बड़ा सरल हो जाएगा। बोलिए सदगुरु देव की जय। होता है सत्संग सुहाना, बहनों सत्संग में आना। होता है सत्संग सुहाना, बहनों
सत्संग में आना।
होता है सत्संग सुहाना, बहनों सत्संग में आना।
होता है सत्संग सुहाना, बहनों सत्संग में आना।
सत्संग में आना भाई, सत्संग में आना। सत्संग में
आना भाई सत्संग में आना।
सत्संग में आना भाई, बहनों को लाना।
सत्संग में आना भाई बहनों को लाना।
करना न कोई बहाना, बहनों सत्संग में आना।
करना न कोई बहाना, बहनों सत्संग में आना।
होता है सत्संग सुहाना, भैया सत्संग में आना।
होता है सत्संग सुहाना, भैया सत्संग में आना।
मिलाए के। संतों सत्संग की गंगा में धो डालो मन को। सत्संग की
गंगा में धो डालो मन को।
सत्संग की गंगा में धो डालो मन को।
सत्संग की गंगा में धो डालो मन को।
मन को तुम निर्मल बनाना, बहनों सत्संग में आना।
मन को तुम निर्मल बनाना, भैया सत्संग में आना।
सत्संग में आना भाई, सत्संग में आना।
सत्संग में आना भाई सत्संग में आना।
करना न कोई बहाना, बहनों सत्संग में आना।
करना न कोई बहाना, बहनों सत्संग में आना।
गुरु के चरण में है सत्संग की गंगा। गुरु के चरण में है
सत्संग की गंगा।
गुरु के चरण में है सत्संग की गंगा।
गुरु के चरण में है सत्संग की गंगा।
मिलता है ज्ञान का खजाना, बहनों सत्संग में आना।
मिलता है ज्ञान का खजाना, बहनों सत्संग में आना।
सत्संग में आना भाई, सत्संग में आना।
सत्संग में आना भाई सत्संग में आना।
करना न कोई बहाना भैया, सत्संग में आना। और तेजी से।
कोई बहाना भैया सत्संग में आना।
ना होता है सत्संग सुहाना बहनों सत्संग में आना।
होता है सत्संग सुहाना भैया सत्संग में आना।
सत्संग के प्याले में अमृत का पान करो, सत्संग के प्याले में
अमृत का पान करो,
रोस अमृत का पान करो, अमृत का पान करो।
अमृत का पान करो, अमृत का पान करो।
हाँ, विषयों से मन को हटाना बहनों सत्संग में आना। विषयों से मन को
हटाना बहनों सत्संग में आना।
ना होता है सत्संग सुहाना भैया सत्संग में आना।
होता है सत्संग सुहाना भैया सत्संग में आना।
सभी संत कहते हैं सत्संग में आओ, सभी संत कहते हैं
सत्संग में आओ,
सत्संग में आओ भाई सत्संग में आओ।
सत्संग में आओ भाई सत्संग में आओ।
ओ सभी संत कहते हैं सत्संग में आओ।
सभी संत कहते हैं सत्संग में आओ।
जीवन को सफल बनाना भैया सत्संग में आना। जीवन को
सफल बनाना भैया सत्संग में आना।
ना होता है सत्संग सुहाना बहनों सत्संग में आना।
होता है सत्संग सुहाना बहनों सत्संग में आना।
ना करना न कोई बहाना बहनों सत्संग में आना।
करना न कोई बहाना बहनों सत्संग में आना।
सत्संग में आना भाई सत्संग में आना, सत्संग में आना भाई सत्संग में। बोलिए सदगुरुदेव की जय।